नमस्कार, राज्यसभा television के कार्यक्रम MEDIA Manthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. MEDIA Manthan के आज के अंक में हम बात करेंगे आम लोगों की खास अपराध कथाएं और MEDIA. देश की राजधानी में बीते 27 अगस्त को एक पिता ने दूध मांगने पर अपने तीन साल के बेटे की हत्या कर दी और उसका शव नहर में फेंक दिया। इसी दिन दिल्ली के खजूरी खास में रहने वाला नौवीं कक्षा का पंद्रह वर्षीय छात्र मोहम्मद अजीम पीने के पानी की जंग का शिकार हो गया। इससे ठीक एक महीना पहले 27 जुलाई को पश्चिम उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के एक निजी विद्यालय की प्रतिभाशाली छात्रा प्रियांशी ने आत्महत्या कर ली। वजह बताई गई स्कूल की बकाया फीस जमा करने के लिए पड़ने वाला भयानक दबाव। स्कूल वालों ने घर आकर प्रियांशी के परिजनों के साथ दुर्व्यवहार किया। खबरों के मुताबिक इससे क्षुब्ध होकर प्रियांशी ने उसी दिन आत्महत्या कर ली। ऐसी खबरें इन दिनों लगातार बढ़ रही हैं। यहाँ मैंने सिर्फ कुछ उदाहरण दिए हैं। राजधानी या उसके आसपास की वारदात होने के चलते इनकी खबरें अखबारों में छप गईं। दक्षिण से उत्तर और पश्चिम से पूरब तक अपने देश में ऐसे भयानक कांड हजारों की संख्या में घटित हो रहे हैं। पुलिस रिकॉर्ड ऐसे मामलों को अपराध की एक घटना के रूप में दर्ज कर लेता है, लेकिन ये आम अपराध हैं, ये आम लोगों के खास अपराध हैं। इन्हें करने वाले पेशेवर अपराधी नहीं हैं। इन सब के पीछे कोई न कोई भयानक कहानी है और हर कहानी महानगर से नगर और कस्बे से गांव तक तेजी से फैलते हमारे अमानवीय अर्थतंत्र से जुड़ी हुई है। कोई कृषि क्षेत्र में व्याप्त गतिरोध का मारा है तो किसी का परिवार कल कारखानों या दफ्तरों की छटनी का दंश झेल रहा है। ले देकर उनमें ज़्यादातर परिवार बेरोजगारी, बेहद कम मजदूरी पाने, अलाभकारी खेती या बीमारी के चलते लगातार बेहाल बेहाल होते गए हैं। प्रियांशी की आत्महत्या के पीछे अमानवीयता के चरम को छूती हमारी निजीकृत शिक्षा व्यवस्था है तो समय पूर्व बादली के तीन वर्षीय बेटे के दूध मांगने पर हत्यारे पिता की आंखों में बर्बरता का जंगल उगाता है। इसी तरह खजूरी खास के मोहम्मद अजीम का कत्ल सार्वजनिक नलके से पानी पीने के विवाद में होता है। ज़्यादातर मामलों में अपराध के शिकार हैं बच्चे। इसके अलावा अगर कुछ कॉमन है तो वह है कॉमन मैन के लिए बहुत तेजी से गैर बराबरी, लाचारी बढ़ाता और उसकी सुविधाएं समेटता हमारा ये अर्थतंत्र। आखिर इस तरह के अपराधों, खासकर आम लोगों की इन खास अपराध गाथाओं को कैसे कवर कर रहा है हमारा MEDIA? आज का हमारा यही विषय है। चर्चा में भाग ले रहे हैं चार खास मेहमान। हमारे साथ हैं Vishnu Nagar, वरिष्ठ पत्रकार। हमारे साथ हैं Enakshi Ganguli, बाल अधिकार कार्यकर्ता। हमारे साथ हैं Sheeba Aslam Fahmi, वरिष्ठ पत्रकार, और साथ में National Herald Group के नवनियुक्त प्रधान संपादक Neelabh Mishra.
ये चार मेहमानों के साथ हम चर्चा शुरू करते हैं। शुरू करते हैं Vishnu Nagar आपसे। मैं ये समझना चाहता हूँ, क्योंकि आप एक कवि, लेखक और पत्रकार, तीनों विधाओं में आपका काम है, कि ये जो आ, मेरे हिसाब से जो आम लोगों की खास अपराध कथाएं हैं, जिस तरह इनकी खबरें MEDIA में आती हैं, ये सिर्फ क्या वहीं वहीं तक सीमित हैं ये खबरें, या इनके आगे भी बहुत कुछ है जो MEDIA नहीं कह पाता, जो MEDIA नहीं दिखा पाता, या एक ट्रेंड बन गया है कि हम बस खबर देंगे, हम हम जो थाना कहेगा वैसे देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जब तक कोई खबर या कोई अपराध कथा हमारे देश के अमीर वर्ग से संबंधित ना हो, तब तक जो है उसकी गहराई में, उसके तमाम परतों में जाने की कोई कोशिश नहीं करता। सिर्फ जो है जब गरीब वर्ग के साथ जो भी कुछ होता है वो पहले दिन खबर बन जाता है हद से हद, और उसके बाद उसका कोई, उसके क्या कारण है उसके पीछे, इवन मैं पढ़ता हूँ खबरों को कि क्यों किसी ने आत्महत्या की या क्यों किसी ने हत्या की, इसके कारणों में जाने की कोई कोशिश नहीं करता। और अधिकतर अखबार जो है, जो रिपोर्टर, जो पुलिस का, जो पुलिस जो का प्रवक्ता जो कहता है, ज़्यादातर खबरें उसी तक सीमित रहती हैं। तो इसका कारण बहुत बड़ा ये है कि हमारे जो समाज में जो, जैसे कि आपने कहा कि भयानक जो असमानता है, उसके कारण जो है गरीबों के प्रति आमतौर पर ये रवैया है कि उनकी हालत पर हमें नज़र नहीं डालना है। उसी, उसी की, उसी उदासीनता का ये कारण है कि आप जो है जो गरीबों के साथ होता है, क्यों इसके सामाजिक कारणों में आखिर अगर, अगर आप थोड़ी सी इंक्वायरी करें तो आपको समझ में आएगा, जैसा कि थोड़ी बहुत खबरों से पता भी चलता है कि क्यों ऐसी ऐसी चीज़ें लगातार हो रही हैं। अभी ये जो बच्चे की जो हत्या हुई थी, तो जाहिर है कि वो भी पानी भरने गया था, दूसरे बच्चे भी पानी भरने गए थे, और अगर पानी की मान लीजिए उस इलाके में सुविधाएं होती तो शायद ऐसी स्थिति नहीं होती। ऐसी तमाम जो हमारी पूरी व्यवस्था जो है वो गरीबों के इतने खिलाफ है हर तरह से कि वो इस बात की जगह ही नहीं देती है कि आप, आप तमाम अगर, अगर व्यवस्था में कुछ, कुछ संवेदनशीलता आए तो बहुत सी इस तरह की जो हर चीज़ें हैं वो रुक सकती हैं।
शिवा, क्या आ, हम ये समझना चाहते हैं आपसे कि इसमें बच्चे, नौजवान लड़कियां, जैसे आपने देखा गुवाहाटी की बहनों ने आत्महत्या कर ली, फतेहाबाद जो हरियाणा में पड़ता है वहाँ दो बहनों ने आत्महत्या कर ली, उन्होंने लाइसेंसी रिवॉल्वर बंदूक थी उससे अपने को मार लिया।
या कानपुर के जानते हैं जब एक साथ कई बहनों ने आत्महत्या की, ये तमाम घटनाएं बच्चों में या लड़कियों में हो रही हैं।
जी बहनों ने मार जी जी हम्म जी
तो जिस तरह MEDIA, हम MEDIA से जुड़ा सवाल आपके सामने रखना चाहते हैं कि क्या MEDIA न्याय कर रहा है?
हम्म
अगर नहीं कर रहा है तो आखिर वजह क्या है? क्योंकि क्या संवेदना की कमी है, सोच की कमी है, या हम वाकई तह में जा नहीं पाते?
Urmilesh साहब, जो आपकी भूमिका थी ना, उसमें सारा छुपा हुआ है। आपकी भूमिका हमारे इस निर्बाध पूंजीवाद का जो समाजशास्त्रीय पाठ होना चाहिए, ये वो भूमिका थी। और MEDIA समाजशास्त्रीय पाठ कर नहीं रहा है हमारे सिस्टम का। अगर आप नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की वेबसाइट पे जाएं, कुछ मत देखिए, सिर्फ उनका 2015 की जो रिपोर्ट है जो क्राइम की, उसका आप डिस्क्लेमर देख लीजिए, आपको सब कुछ आईने की तरह साफ हो जाएगा। वो साफ कहते हैं कि इसमें पॉजिटिव फैक्टर्स हम नहीं लेंगे, इसमें समाजशास्त्रीय और आर्थिक कारण हम नहीं लेंगे। जैसे ही आप इन सब चीज़ों को माइनस कर देते हैं तो हम बाध्य हो जाते हैं कि हताशा में डूबे हुए इंसान जो अपनी जान ले लेता है उसको भी हम उसकी उसी के सर पे थोप के उसको क्राइम कहने लगे। और उस हताशा में किए गए अपने साथ उस उस ज़्यादती को हम जब क्राइम कहते हैं और क्राइम के सिर्फ ठंडे आंकड़ों में उसको जोड़ देते हैं तो हमें समझ में आ जाता है कि हम एक समाज के तौर पे किधर जा रहे हैं। देखिए, MEDIA बहुत बड़ी पूंजी का खेल है, हम सब जानते हैं, और इतनी बड़ी पूंजी के खेल में समाजशास्त्रीय और आर्थिक जो क्रिटिक होना चाहिए हमारे सिस्टम का, वो मुमकिन ही नहीं है। ये बात समझने की है। तो कोई ताज्जुब नहीं है, ना तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो उस तरफ सोचता है, ना हमारा MEDIA उस तरफ सोचता है। ये ठंडे आंकड़े हैं। हाँ, अगर किसी एक सेलिब्रिटी का कोई कांड होगा, जो हमने देखा था चुनाव के आसपास, वो कांड, उसके परिवार में कौन क्या खाता है, कैसे रहता है, कौन सा ड्रिंक पीता है, इसकी पूरी खबर MEDIA आपको बार बार रटा देगा, लेकिन वो नहीं बताएगा कि कानपुर में या किसी बच्चे को। आप देखिए, सबसे बड़ा जो कैटेगरी है, जी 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 बिल्कुल,
मैंने प्रियांशी प्रियांशी की घटना जो हुई गाजियाबाद की, एक महीना पहले की, मैंने उसका कोई फॉलोअप अभी तक नहीं देखा।
कुछ नहीं। आप ये देखिए कि बच्चे फीस ना देने के लिए या तो जान से मार दिए जा रहे हैं या खुद अपनी जान ले रहे हैं, दोनों चीजें हो रही हैं। एक स्कूल में जान से मार दिया गया, एक स्कूल, और कई बच्चे जान ले रहे हैं अपनी। हो क्या रहा है?
नीलाभ, हम आप चाहते हैं कि आप लंबे समय तक संपादक रहे हैं और फिर एक संपादक के रूप में कार्यभार संभाला है आपने। आखिर MEDIA में वो क्या चीज़ है कि हम गहराते हुए सामाजिक आर्थिक संकट के बारे में सब कुछ अपने एडिट पेज पर लिखते हैं, लेकिन जब बात खबरों की आती है, खासकर अखबार में भी, अखबार तो फिर भी कुछ दे रहे हैं, लेकिन television में सिरे से गायब है। किसी नेता की कोई कथित आ, आ, सेक्स कथा आती है तो ऐसा लगता है कि न्यूज़ रूम में जयकार होने लगती है, आज टीआरपी का मसाला मिल गया, मिल गया। तो ये क्या वजह है कि इन कहानियों को, जो हमारे समाज की बड़ी कहानियां हैं, बच्चों की कहानियां, लड़कियों की कहानियां, मरते हुए लोगों की, मारते हुए लोगों की, अपराध की दुनिया में ढकेले जाते लोगों की कहानियां, ये क्यों गायब हैं? पहले थर्ड पेज पर, फोर्थ पेज पर, फिफ्थ पेज पर अखबारों के चला करती थी कहानियां, अब वहाँ भी सब कुछ गायब।
देखिए, यह संवेदना बनाम सनसनी का शास्त्र है। हम्म। और इसमें अभी हम देख रहे हैं कि सनसनी को प्रमुखता दी जा रही है, क्योंकि संवेदना एक ऐसी चीज़ है जो अनुभूति से जुड़ी है, और जब आप संवेदना की तह में जाएंगे तो आपको अपने समाज को उधेड़ना पड़ेगा, और उधेड़ना पड़ेगा उसमें आपका अपना दोष भी दिखेगा। और जैसे मान लीजिए हमारे समाज की सबसे बड़ी सच्चाई जो है, जो हर जगह छुपी हुई है, वो जैसे बाल यौन शोषण है, वो हर जगह छुपी हुई चीज़ है, और कई चीज़ों के बारे में एक चुप्पी तन में चल रही है, घरेलू हिंसा के बारे में चुप्पी है। और जब ऐसी कोई घटना होती है, जब हम उसको सनसनी बना के पेश करते हैं, तो हम वो जो भयानक सच्चाई उसके पीछे है, उस सच्चाई को हम सामने उससे रूबरू नहीं होना चाहते और पाठकों को भी रूबरू नहीं करने देना चाहते हैं, क्योंकि यह जो MEDIA का अर्थशास्त्र है वह तमाम फील गुड का अर्थशास्त्र है। फील गुड के अर्थशास्त्र में आप <clears throat> सब कुछ अच्छा चल रहा है, सब कुछ भला चल रहा है, सब कुछ दुनिया, हम विकास कर रहे हैं, हम आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन जो भयानक सच्चाई उसके पीछे कहीं हो सकता है उसमें जाति की सच्चाई छुपी हो, उसकी प्रताड़ना छुपी हो। अगर स्कूल में कोई बच्चा आत्महत्या कर रही है तो एक तो आप उसमें जैसे उसके पीछे जो सच्चाई है वह जो निजीकरण है शिक्षा का, और उस निजीकरण के पीछे जो आगे निकलने की होड़ है, जो एक स्वार्थी होड़ तैयार की गई है बच और जिसको माँ बाप बच्चों पे थोपना चाहते हैं, क्योंकि माँ बाप खुद एक विक्टिम हैं और वो विक्टिमहुड में वो एग्रेसर हो जाते हैं। तो ये चीज़ जो है वो आक्रमणकारी खुद ही हो रहे हैं, इसलिए इसको ये सब चीज़ें बड़ी तह में जाने पे सामने आ जाएंगी, तो हम तह में न जाके इन पर सनसनी का एक लेप लगा देते हैं।
जी। एनाक्षी, मैं आप चूंकि बाल अधिकारी कार्यकर्ता हैं, उनके बीच में काम कर रही हैं, अपने देश में जब भी हम आ, अपने मध्य वर्ग के बीच में, शहरी लोगों के बीच में बैठते हैं, लोग कहते हैं यार अपना देश डेनमार्क जैसा नहीं है, नॉर्वे जैसा होना चाहिए, स्विट्जरलैंड जैसा होना चाहिए, अपराध मुक्त समाज होना चाहिए, ये क्या बहुत अपराध हो रहा है, ये ये क्या सरकारें काम नहीं कर रही हैं। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या हम मौजूदा जो परिस्थितियां हैं सामाजिक आर्थिक, जैसा Neelabh Mishra कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं तंत्र में वो चीज़ है, आखिर अपराध मुक्त समाज का जो सपना हमारा है वो सपना सिर्फ है, क्या हकीकत को हम बिल्कुल नज़रअंदाज कर रहे हैं, हम समझना नहीं चाहते? MEDIA में इसकी छाया क्यों नहीं है आपके हिसाब से?
पिछले साल या इसी इस साल भी इसी स्टूडियो में चर्चा हुई होगी दो बहुत बड़े कानूनों की। एक तो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट था और एक चाइल्ड लेबर एक्ट, जहां नीलाभ बैठे थे वहीं मैं बैठी थी।
जी।
लेकिन हमने, हमारी जो मिडिल क्लास है ना, उसको खुश करने के लिए हम कानून बनाते हैं। तो तभी हम कानून बनाते हैं, हमारा मतलब एक होड़ है बन गया है कानून का कि ये प्रॉब्लम है, इसको सॉल्व करो, एक कानून बना दो जिसमें कौन फंसता है, ये गरीब बच्चे, क्योंकि आपको याद होगा यही बात हुई थी कि ये कौन बच्चे हैं जो क्राइम करते हैं, लेकिन वो सवाल हम नहीं पूछते। हमको किसी तरह से इनको अपने आँख से ओझल कर दें तो वो वहाँ सोल्यूशन ख़त्म है, ताकि हम अपनी गाड़ी चलाते रहें, हम अपनी you know life जैसे जैसे कि तैसे चलता रहे। तो अब आप सिर्फ हम ये नहीं कर रहे हैं कि हम इसमें एक MEDIA का बहुत बड़ा रोल था। आप Urmilesh जी, अब ये जुवेनाइल जस्टिस कानून कभी नहीं बन पाता अगर MEDIA ने इतना उछाला नहीं होता कि हम पूरी सोसाइटी अनसेफ है, देश के औरतें अनसेफ हैं, और जब तक ये लड़के यहाँ घूमते रहेंगे तो हम इसलिए इनको सबको अंदर कर दो। तो फिर चाइल्ड लेबर का कानून बना, आगे अब गरीब बच्चे काम नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या, तो उनको घर में काम करने दो। तो हम जो कानून भी बनाते हैं वो हम सोशल एटीट्यूड को रिफ्लेक्ट करते हुए बनाते हैं, स्टैंडर्ड्स को अप करते हुए नहीं। तो हम कहाँ से नॉर्वे बन पाएंगे?
एनाक्षी, आप बहुत महत्वपूर्ण बात कह रही हैं और मुझे लगता है कि हमारी चर्चा का यह एक बहुत अहम पहलू है। एक छोटा अंतराल अभी हम लेते हैं और अंतराल के बाद जब लौटेंगे तो आपने जो सवाल उठाए हैं हम अपने अन्य मेहमानों से भी इस पहलू की चर्चा जरूर करेंगे। एक अंतराल। MEDIA Manthan की आज की चर्चा में आपका एक बार फिर स्वागत है। अंतराल से पहले हम बात कर रहे थे आम लोगों की खास अपराध कथाएं और MEDIA, MEDIA कैसे इन चीज़ों को देखता है। एनाक्षी बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट उठा रही थी, लेकिन नीलाभ, आप एक वरिष्ठ संपादक हैं, हम आपसे ये समझना चाहते हैं कि हमारा MEDIA, खासकर विजुअल MEDIA, रोज़ शाम को एक नायक खलनायक की तलाश करता है, रोज़ भारत की तरफ से, हमारे राष्ट्र की तरफ से सवाल पूछता है, लेकिन अपने सिस्टम के अंदर के ये जो गुनाह है, जो सिस्टम कहीं ना कहीं एक दिखाई देता है कि उसकी जो कमियां हैं, आखिर उस पर कोई सवाल खड़ा करने से वो क्यों बचना चाहता है? इन बच्चों के बारे में, इन लड़कियों के बारे में इतनी बड़ी आबादी प्रभावित है, कोई अपराध करने करता है, कोई अपराध का स्वयं शिकार है, इस पर मौन है, क्यों?
यह उसके अर्थशास्त्र से संबंधित है और वह जो विजुअल MEDIA है यह ज़्यादा से ज़्यादा अब एक परफॉर्मेंस बनता जा रहा है। जैसे मान लीजिए ये पहले ज़माने में नौटंकी या नट के करतब होते थे, तो ये वो करतब में ढलता जा रहा है और ख़ुद वो एक आभासी दुनिया में जीता है। वर्चुअल रियलिटी पहले इंटरनेट के संदर्भ में प्रयोग होना शुरू हुआ, लेकिन मुझे लगता है वह मानसिकता उसने आत्मसात कर ली है और उसमें उसे सनसनी की ज़रूरत होती है, क्योंकि वह वास्तविक है, जो वास्तविक यथार्थ है उससे वो इतना दूर जा चला है और आभासी यथार्थ की दुनिया में जी जी रहा है तो इस जो यह जो संबंध विच्छेद हुआ है उसके लिए उसको कोई फंतासी चाहिए और वो फंतासी उसको मिलती है इस तरह के शो में, तो वो एक खलनायक गढ़ लेता है, कभी एक नायक गढ़ लेगा और चीज़ों को बिल्कुल काले सफ़ेद में दिखाने की कोशिश करता है। जो वो ज़्यादा से ज़्यादा जिसमें कहते हैं जब वो शो के इसमें चला जाता है तो वास्तविकता से वास्तविकता उससे कोसों दूर होती चली जाती है और वास्तविकता अगर उसमें आएगी तो उसका यह पूरा आभासी संसार ढह जाएगा, उस आभासी संसार का अर्थशास्त्र भी ढह जाएगा।
लेकिन लेकिन नीलाभ लेकिन नीलाभ लेकिन नीलाभ माफ़ कीजिएगा हस्तक्षेप के लिए कि आखिर दुनिया के विकसित जो देश हैं, खासकर विकसित पूंजीवादी देश जहां जनतंत्र भी है, जिनसे हम काफ़ी अपने को कहते हैं कि हम उनसे जुड़े हुए हैं या उनसे अपने को जोड़ते हैं, लेकिन वहाँ के television में बहुत सारे ऐसे यूरोपियन कंट्रीज हैं, आप देखिए वहाँ अमेरिका के कुछ एक चैनलों की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कमोबेश दुनिया के अनेक विकसित देशों में वहाँ की जो बुनियादी इशू समस्याएं हैं, दुनिया भर के जो इश्यूज हैं, उन पर संजीदा बहसें भी होती हैं।
संजीदा बहसें होती हैं, लेकिन आप जब उस दिशा में आप सिर्फ अगर नारे के स्तर पर जाना चाहते हैं, अपना फील गुड जो आपने आभासी दुनिया बनाई है उस दुनिया में आप वास्तविक लोकतंत्र हासिल करना ही नहीं चाहते, क्योंकि वास्तविक लोकतंत्र हासिल करने में जब आप समाज को और आम जन को जब आप सत्ता देंगे तो आप अपनी सत्ता तो कुछ छोड़ेंगे, वो वह सत्ता आप नहीं छोड़ना चाहते।
शिवा, आप कुछ कहना चाहती हैं?
हाँ, मैं ये कह, अभी आपने कहा कि हम अपने आप को MEDIA के तौर पे बहुत विकसित देशों के साथ जोड़ते हैं, लेकिन हमारा MEDIA अपनी तारीफ कितनी भी कर ले वो एक आज्ञाकारी MEDIA है और उस आज्ञाकारी MEDIA का एक नियंत्रण नहीं है, सरकार के अलावा भी उसके जो उद्योगपति वर्ग है वो उसका नियंत्रण है, वो उसका माई बाप है और उस माई बाप का जो लक्ष्य है वो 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 शुभ लाभ है।
आप, आपका इशारा विज्ञापन, विज्ञापन की दुनिया।
वो नहीं, विज्ञापन देखिए, विज्ञापन के अलावा ये इतना बड़ा सेटअप है कि ये हो नहीं सकता बिना उस भयानक पूंजी के। और ये जो शुभ आइडियोलॉजी है, इसमें निजीकरण का जो जश्न है, उसमें निजीकरण, शिक्षा का निजीकरण, स्वास्थ्य का निजीकरण, पानी के वितरण का निजीकरण, हर चीज़ का निजीकरण का जश्न है। अब ऐसे निजीकरण की वजह से अगर कोई बच्चा पानी की प्यास में मारा जाता है, कोई बच्ची अगर अपनी फीस ना दे जा, दे पाने के कारण आत्महत्या करती है, तो हम मासूम हैं अगर हम ये सोचते हैं कि इस पर रिपोर्टिंग होगी। दूसरी बात यह है कि रिपोर्टिंग गायब है।
लेकिन लेकिन एक लेकिन शिवा, आपको एक बहुत दिलचस्प बात बताऊं मैं, अभी कुछ दिन पहले की बात है, अल जजीरा पर इन दिनों अल जजीरा भारत की ग्रास रूट की बहुत सारी कहानियां कहने लगा है।
जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अल जजीरा पर मैं दिल्ली के आसपास के जो इलाके हैं, सब अर्बन एरियाज, वहाँ पे पानी पानी के वितरण को लेकर, उसके निजीकरण पर लेकर एक बेहतरीन खबर मैंने देखी television पर।
मैं इस पर आ रही थी। जी। जी। ये इसलिए, ये बिल्कुल, ये अल जजीरा, अगर आपको भारत की ग्राउंड रूट की खबरें देखनी है तो आप बीबीसी देखिए, अल जजीरा देखिए। भारतीय चैनलों पर रिपोर्टिंग नदारत है। बुंदेलखंड का इतना बड़ा संकट था, भारतीय चैनल नहीं कर रहे थे।
जी
ये कितना शर्मनाक है कि रिपोर्टिंग खत्म कर दी गई है।
एनाक्षी, ये बाल श्रमिक कानून आ, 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 हमारे देश में आ, आया है और television चैनल अगर देखा जाए, प्राइवेट चैनलों की बात मैं कर रहा हूँ, MEDIA भी ब्रॉडली, बच्चों की जो अपराध की दुनिया में उनकी जो एंट्री है, दाखिला जो उनका है, अपराध के स्वयं जो शिकार हैं, हमने पिछले दिनों भी देखा, चाहे वो बलात्कार के मामले में गिरफ्त में आए लोग हों, तो जिस तरह के बच्चे इस तरह की दुनिया में प्रवेश कर रहे हैं, वे सभी आम तौर पे, मैं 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 एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एक बड़ी तादाद गरीबों की है जो अर्थतंत्र के मारे परिवार हैं। कैसे आप इन चीज़ों को देख रही हैं और क्या MEDIA इन पर ज़्यादा कहानियाँ कहता तो हमारी व्यवस्था व्यवस्था को चलाने वाले ज़्यादा संजीदा संवेदनशील हो सकते थे इस इशू पर?
आज, आज वो तारीख है जिस पे ये बाल श्रम अधिनियम जो बना था आज लागू हो रहा है। आज के पेपर में इसका एडवर्टीजमेंट है और लोग, आज मेरे लिए बहुत दुख का दिन है क्योंकि मुझे लगता है कि मैं हार गई। इसलिए हार गई कि ना मैं MEDIA को कन्विंस कर पाई, ना मैं अपने पार्लियामेंटेरियंस को कन्विंस कर पाई कि ये एक रिग्रेसिव लॉ है, ये बच्चों को वापस धकेल रहा है उसी दुनिया में से जिससे वो निकलने की कोशिश कर रहे हैं। 2015 का ये किसी को कुछ ये क्यों नहीं दिखता कि हम जब बोलते हैं कि जब बच्चे काम करते हैं तब उनको यौन शोषण भी उनके साथ होता है। ये एक पारिवारिक, जब हम बोलते हैं परिवार में काम कर रहे हैं उसके उसमें शोषण है क्योंकि परिवार में भी शोषण होता है। और ये पूरा एक मार्केट की तरफ, फ्री मार्केट में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बच्चों को ढकेलने का जो एक चाल है वो ये कानून कर रहा है।
हम्म
जब हम ये बोलते हैं तो लोग सोचते हैं कि एक you are you know emotional बोलते हैं, लेकिन आज के 2015 के एनसीआरबी कहती है कि one of the main places, sites of यौनिक शोषण इज चाइल्ड लेबर.
बिल्कुल सही।
ये तो ये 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 लोगों को क्यों नहीं दिखता है?
और हैजार्डस इंडस्ट्रीज में इंट्रोड्यूस कर दिया है।
क्यों, why is there no shock, no shame?
जी। और
Because जब तक हमें, जैसे नीलाभ ने कहा, ये मेरी कहानी, ये ये मैं दिल्ली में कहती हूँ क्योंकि माफ कीजिएगा बट इट्स अ टर्मिनोलॉजी जो बिल्कुल सही कहता है, सानू की, ये सानू की वाला हमारा समाज बन गया है।
हम्म। और हैजार्डस इंडस्ट्री आप ये देखिए, हैजार्डस इंडस्ट्री में बच्चों को जो इंट्रोड्यूस किया गया है, जो लेबर लॉज और चाइल्ड लेबर लॉज और एनवायरमेंटल लॉज, ये तीन कैटेगरीज एक शर्मनाक स्तर पे पहुंच गई हैं जहां पर गरीब पिट रहा है सिर्फ।
हम्म जी
और चाइल्ड लेबर में जिन उन्होंने रिलैक्स करके जिन हैजार्डस इंडस्ट्रीज में भी अलाउ कर दिया है और जिस एज ग्रुप को भी ले आए हैं, वो एक शर्मनाक हकीकत है।
और शोषण और शोषण और क्राइम को आपको जोड़ना पड़ेगा कि अगर वो
हम बिल्कुल
या
बच्चा इतना शोषित है, वो वो उसके ऊपर शोषण हो रहा है, क्राइम हो रहा है, वो आगे चल के, मैं नहीं कहती हंड्रेड परसेंट, लेकिन उसमें से कुछ तो ऐसे होंगे जो कभी ना कभी अपना गुस्सा दिखाएगा।
बिल्कुल
Vishnu Nagar, हम यही समझना चाहते हैं कि क्या आ, MEDIA अगर इन कहानियों को दिखाता MEDIA जब मैं कहता हूँ तो मैं जाहिर है आ, सिर्फ SOCIAL MEDIA की बात नहीं, मैं मेन स्ट्रीम MEDIA की बात कर रहा हूँ जिसका ज़्यादा असर होता है अभी भी हमारे देश में। तो क्या ये प्रोसेसेस जो हैं जिसकी चर्चा ये कर रही हैं, क्या इन्फ्लुएंस नहीं किया जा सकता था? क्या बच्चों को अपराध की दुनिया में अकेले जाने का जो चल रहा है सिलसिला, उसको क्या रोका नहीं जा सकता था? सिस्टम को, सिस्टम चलाने वालों को ज़्यादा संवेदनशील बनाया जा सकता था? अमर्त्य सेन तो बहुत सारी बातें MEDIA के बारे में कहते हैं भारत के और दुनिया के भी, कि जब जब हम बहुत सारी चुनौतियों से लड़ते हैं तो उसमें MEDIA अगर लोगों को सूचना देता है, ज्ञान देता है, तो उसका असर पूरे सिस्टम पर पड़ता है।
देखिए,
कहाँ चूक रहे हैं
हम लोग चूक यहाँ रहे हैं क्योंकि हम लोग चूकना चाहते हैं। इसलिए कि जब आप जैसे वो वो बच्ची का सवाल है जो फीस नहीं दे पाई, जिसने जिसने आप, तो आप आप हद से हद आ, हाँ, आप हद से हद ये करते हैं कि उस स्कूल की प्रिंसिपल या जो भी मैनेजमेंट उसके खिलाफ आप कार्रवाई करके हद से हद वो, वो भी करेंगे या नहीं करेंगे कोई पक्का नहीं है, लेकिन आप वहाँ चीज़ों को ख़त्म कर देते हैं।
अपनी अप, अपनी क्लास की टॉपर थी वो।
या अस्पताल में कुछ होता तो उसको वहाँ ख़त्म कर देते हैं, या बच्चे के साथ किसी इंडिविजुअल ने कोई अपराध किया है तो आप उस चीज़ को वहीं ख़त्म कर देते हैं। आप जो है चूँकि पूरी व्यवस्था जो किस तरह उसमें मैं तो मानता हूँ कि जो जो इस इसमें जो है जो शिकारी का रोल भी करता है वो खुद भी जो है शिकार है, वो शिकार है। ये ये इस बात को हमारा MEDIA समझने नहीं देता है। तो ये ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि आप एक व्यापक संदर्भ में चीज़ों को देखना नहीं चाहते, आप एक लिमिटेड संदर्भ देना चाहते हैं ताकि पूरी व्यवस्था पर जो कि हमें क्रिमिनलाइज कर रही है, लोगों को लोगों को शोषित कर रही है, अवशोषित कर रही है, उसकी तरफ हमारी नज़र न जाए।
जी नीला, बिल्कुल संक्षेप में, हमारे पास समय खत्म हो चला है, कि क्या आप एक MEDIA पर्सन के तौर पे क्या सुझाव देंगे कि इन कहानियों को, इन प्रक्रियाओं को हम MEDIA के ज़रिए अगर नहीं कर रहे हैं तो आखिर वो क्या ज़रिया हो सकता है कि MEDIA को ज़्यादा इस बारे में संवेदनशील बनाया जा सके, कि इन कहानियों को कहा जाए? क्योंकि हम जिस तरह का देश बनाना चाहते हैं, जो सपना है, वो देश नहीं बन रहा है। अगर इन कहानियों को आप नहीं कहेंगे तो का देश आप बनाएंगे?
बिल्कुल, और पहला सुझाव तो संपादकों के लिए है, पहला तो उन्हें यह कदम उठाना पड़ेगा अपने यहाँ कि जिस सीमा तक वो उस उस धारा में न बहें और वो कहीं टूल न बनते चले जाएं लोगों के, तो अपने संपादकीय विवेक का इस्तेमाल करें और अब जो रिपोर्टर्स हैं उनको वह संपादकीय दृष्टि दें जिसके तहत वो जब कोई कहानी बनती है तो उस कहानी की तह तक जाएं, प्रोफेशनल बने। अब तो प्रोफेशनलिज्म ही ख़त्म हो गया है, बाकी चीज़ें तो बात की, संवेदना तो आगे की चीज़ है।
जो कहानी जहाँ तक जा रही है, स्वयं जा रही है, वो वहाँ तक भी नहीं जाना चाहते, कहानी कहना ही नहीं चाहते, कहानी देखना ही नहीं चाहते।
जी, मुझे लगता है आप लोगों ने आज की इस चर्चा में कई अहम बात बातें कही हैं। अजीब विरोधाभास है कि हम चाहते हैं कि समाज अपराध मुक्त हो, लेकिन हम अपराध को खुराक देने वाली परिस्थितियों को खत्म करने के लिए तैयार नहीं। हम समाज को सभ्य सुसंस्कृत देखना चाहते हैं, पर समाज के बड़े हिस्से में व्याप्त अशिक्षा को बरकरार रखते हुए। कुछ लोगों के लिए सभ्य और सुसज्जित स्कूल कॉलेज खोलते हैं, लेकिन बड़ी आबादी को उससे दूर रखते हैं। हम सुपर पावर बनना चाहते हैं, पर अपने सभी लोगों के लिए समान शिक्षा और समान चिकित्सा की सुविधा नहीं देते। हमारे पास पैलेट गन्स हैं, पर पीने का पानी नहीं। हमारे पास करोड़ों सेल फोन हैं, पर करोड़ों के लिए बिजली नहीं। आप लोगों की तरह मुझे भी लगता है media कुछ चुनिंदा घटनाओं के सिर्फ ब्यौरे दे रहा है, उनके पीछे की परिस्थिति और घटना से जुड़ी असल कहानियां नहीं बता रहा है। कैसे बताएगा ये असल कहानियां? यक्ष प्रश्न यही है। शायद रेडीमेड जवाब किसी के पास नहीं है, लेकिन इस पर चर्चा जरूर होनी चाहिए। चर्चा चाहे वो एनजीओज हों, सिविल सोसाइटी के संगठन अन्य हों, या media, media के बाहर सियासतदान हों, सभी क्षेत्रों में मुझे लगता है इस गंभीर विषय पर चर्चा जरूरी है, ताकि हम अपने बच्चों को और इस तरह अपने देश को बचा सकें। इन्हीं बातों के साथ आज की चर्चा का समापन। नमस्कार, देखते रहिए राज्यसभा television.